फार्मेसिस्ट पंजीकरण प्रक्रिया फार्मेसिस्ट पंजीकरण की प्रक्रिया भारत में राज्य सरकार के फार्मेसी परिशद द्वारा प्रबंदित की जाती है. यहां आपको एक सामान्य मार्ग दर्शन दिया जा रहा है जिसमें आपको पंजीकरन की प्रक्रिया के बारे में जानकारी मिलेगी एक, योग्यता, सबसे पहला कदम यहाँ है कि आपके पास एक प्रस्तावित फार्मेसि या फार्मा दिगरी होनी चाहिए जिसे आयोगानुसार मान्यता प्राप्त संस्था से प्राप्त किया जाता है। शक्ता होगी जैसे की। सत्यापित करने के बाद आपका पंजीकरन पूरा किया जाएगा। आठ पंजीकरित फार्मेसिस्ट का प्रमानपत्र जारी किया जाएगा। जब आपका पंजीकरन पूरा होता है, तो आपको पंजीकरित फार्मेसिस्ट का प्रमानपत्र जारी किया जाता है, जिसे आपको सम्यस्मय पर रिनीव करवाना होता है। त्रिप्या ध्यान दे कि यह प्रक्रिया राज्य और प्रदेश के आधार पर थोड़ी बदल सकती है, इसलिए आपको आपके राज्य की फार्मेसी परिशत की आधिकारिक वेबसाइट पर सही और आधिकारिक जानकारी प्राप्त करना चाहिए.